तो hello friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के ज़माने में ईमेल आईडी हर किसी के पास में है, चाहे आप कोई सा भी मोबाइल चलाते हो या लैपटॉप चलाते हो, तो आप ज़रूर अपने नाम से कोई सा भी ईमेल आईडी बनाकर ज़रूर रखे होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि आपके ईमेल आईडी पर बहुत सारे ऐसे मैसेज हैं जो बिना काम के हैं और हमेशा आते रहते हैं, ठीक है। तो उस मैसेज को जो बिना काम के आपके ईमेल आईडी पर हमेशा आते रहते हैं, तो आप उस मैसेज को कैसे बंद कर सकते हो, इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ईमेल आईडी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बिना काम का कितना सारा मैसेज आया हुआ है, ठीक है। तो इस मैसेज को जब हम अपने ईमेल आईडी से डिलीट कर देते हैं तो फिर दोबारा से वही मैसेज हमारे ईमेल आईडी पर आ जाता है। तो आप उस मैसेज को आने से कैसे रोक सकते हो, इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल में Gmail अकाउंट अभी लॉगिन है और इस ईमेल आईडी पर आप देख सकते हैं बहुत सारे मैसेज आए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट का मैसेज है। इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे टाटा वन एम जी का मैसेज आया हुआ है, ठीक है। और उसके नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज है हिंदुस्तान टाइम्स का, ठीक है। तो अगर हम इस मैसेज को यहाँ से डिलीट कर देते हैं तो फिर से इसी नंबर से यह मैसेज हमारे मोबाइल में आ जाएगा, ठीक है। तो इस मैसेज को कैसे बंद करना है चलिए हम बतलाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आप यहाँ थ्री डॉट पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑन सब्सक्राइब का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो एक और ऑप्शन है अनसब्सक्राइब का, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अनसब्सक्राइब पर एक बार क्लिक कर देना है। अनसब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद इस नंबर से आपके मोबाइल पर दोबारा मैसेज नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए इसे बैक करके हम आपको दिखला देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज है, लेकिन इस मेल आईडी से आपके मेल आईडी पर दोबारा से मैसेज नहीं आएगा, ठीक है। चलिए थोड़ा और नीचे की तरफ आते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं टाटा वन एम जी का मैसेज बार बार आया हुआ है, ठीक है। थोड़ा नीचे करके मैं आपको दिखला दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं टाटा वन एम जी मैसेज आया हुआ है, ठीक है। तो इसे बंद करने के लिए आप पहले तो अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर उससे भी नहीं बंद हो रहा है, ठीक है, तो आपको आना है यहाँ थ्री डॉट पर। थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन है रिपोर्ट स्पैम का, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो एक और ऑप्शन है रिपोर्ट स्पैम एंड अनसब्सक्राइब, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ से मैसेज भी डिलीट हो गया और हमारे इस मेल आईडी पर इस नंबर से अब दोबारा मेल नहीं आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपके मोबाइल पर भी अगर बेकार के बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं तो आप उसे आसानी से बंद कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाइएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।